हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे battery sector के छः कंपनीज़ के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, आने वाले समय में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का ट्रेंड आ सकता है, उस वजह से बैटरी कंपनीज़ को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। लेकिन छः कंपनीज़ यहाँ पे लिस्टेड है, इसके इसमें से कौन सी कंपनी आपको सबसे बेहतरीन रिजल्ट दे सकती है, बेहतरीन रिटर्न्स दे सकती है, उसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहला है एक्साइड इंडस्ट्रीज़, फिर है Amara Raja battery, Indo National, Panasonic, H B L power और eveready battery. इन सब का जो डेटा है वो मैंने यहाँ पे एक्सेल में कॉपी किया है। So total equity is share capital plus reserves, total liability is current liability plus other liability. So debt to equity अगर लेस देन फिफ्टी परसेंट होता है यानी पॉइंट फाइव होता है तो काफ़ी बढ़िया माना जाता है, और रिटर्न ऑन इक्विटी अगर एट परसेंट से ज़्यादा होता है तो उसे एक अच्छी कंपनी माना जाता है। सो डेट टू इक्विटी के बारे में अगर बात करें तो एक्साइड में काफ़ी ज़्यादा कर्जा है एंड eveready पे काफ़ी ज़्यादा कर्जा है। उसके अलावा बाकी जो चार कंपनीज है उसका डेट टू इक्विटी फिफ्टी के नीचे है और यहाँ पे फिफ्टी वन है। So this is good. So ये चार कंपनीज़ को हम इन दो कंपनीज से थोड़ा ऊपर रखेंगे क्योंकि इन दो कंपनीज़ में कर्जा बहुत ज़्यादा है और उनका इक्विटी कम है उससे। फिर चलते हैं रिटर्न ऑन इक्विटी के तरफ। रिटर्न ऑन इक्विटी की अगर मैं बात करूँ तो एट परसेंट से ज़्यादा होना चाहिए। इस कैटेगरी में Amara Raja battery, Exide Industries और eveready battery. eveready battery का रिटर्न ऑन इक्विटी सबसे ज़्यादा है, लेकिन डेट टू इक्विटी भी ज़्यादा है। सो इन तीन कंपनीज़ में सबसे पहला तो ये एक कंपनी है जो हमारे क्राइटेरिया में फिट हो रहा है, लेस देन फिफ्टी परसेंट और मोर देन एट परसेंट। सो इसे मैं नंबर वन पे रख सकता हूँ। उसके लिए यहाँ पे आप देखिए जो प्रॉफिट मार्जिन है सेवनटीन परसेंट पे है और प्रमोटर्स के जो शेयर्स है वो ट्वेंटी एट परसेंट है और जीरो परसेंट प्लेस्ड है। सो अगर आपको इन्वेस्ट करना है सबसे पहली कंपनी होगी amara raja battery. Exide Industries की जहाँ मैं बात करूँ, अगर यहाँ पे आप देखेंगे अदर लाइबिलिटीज़ काफ़ी ज़्यादा है। एक्साइड इंडस्ट्रीज़ फ़िलहाल लेने की सलाह नहीं होगी क्योंकि इसका बैलेंस शीट अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो अदर लाइबिलिटी 2016 में 8654 था, जो कि बढ़ते बढ़ते हर साल बढ़ रहा है और अभी 14,600 करोड़ हो गया है। सो एक्साइड इंडस्ट्रीज़ फ़िलहाल के लिए अवॉइड कीजिए, जब तक इसका कुछ लाइबिलिटी का रिस्ट्रक्चर नहीं होता तब तक अवॉइड कीजिए। दूसरे कंपनी में अगर मैं बात करूँ, दूसरे नंबर पे eveready की अगर मैं बात करूँ तो 22% प्रमोटर्स के पास है और प्लेज्ड 78% है उसमें से, तो ये भी मैं रिकमेंड फ़िलहाल नहीं करूँगा। अब बचता है पैनासोनिक, इंडो नेशनल और एच बी एल पावर। इन तीन कंपनीज़ में अगर आप देखें तो नेट प्रॉफिट सबसे ज़्यादा एच बी एल पावर का है 24।
Return on equity three percent है, लेकिन प्रॉफिट ट्वेंटी फोर पे है और यहाँ पे प्रॉफिट बहुत ही कम, ना के बराबर ज़ीरो परसेंट और थ्री परसेंट रिटर्न ऑन इक्विटी। और इसकी लाइबिलिटी अगर हम बात करें तो थर्टी सिक्स परसेंट पे है, यानी कि काफ़ी कम है। सो एच बी एल पावर को मैं रखूँगा दो नंबर पे। अब इसके बारे में कुछ और बात करते हैं एच बी एल पावर के बारे में। एच बी एल पावर का अगर यहाँ पे आप देखेंगे सेल्स फिगर हज़ार करोड़ के ऊपर है, लेकिन प्रॉफिट आप देख सकते हैं twenty four, twenty five, twenty nine, यानी कि प्रॉफिट मार्जिन कम है। अगर इस कंपनी का एक्सपेंडिचर थोड़ा कम होता है तो ये कंपनी एक multibagger कंपनी बन सकती है। ये है चार्ट, इसका वीकली चार्ट है, 76 पे ट्रेड करा था 2018 में, उसके बाद गिर के अभी आ गया है पंद्रह रुपये नब्बे पैसे पे। लो की अगर मैं बात करूँ नौ रुपये के आसपास ये स्टॉक जा चुका है। अगर आप लॉन्ग टर्म व्यू सोच रहे हैं तो छोटी क्वांटिटी इस काउंटर में ऐड कर सकते हैं। सबसे पहला तो amara raja बैटरी है। दूसरी कंपनी अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो एच बी एल पावर पे आप नज़र रख सकते हैं। बहुत ही कम क्वांटिटी ऐड करनी है क्योंकि इसका अपसाइड कब आएगा, कब इसके एक्सपेंडिचर कम होंगे वो कुछ अश्योर्ड नहीं है, लेकिन अगर मार्केट ग्रो होता है, सेल्स फिगर बढ़ता है तो एक अच्छा खासा अपसाइड दे सकता है एच बी एल पावर। सो इस पर एक ध्यान रखें। पहला है amara raja बैटरी, तीसरा दूसरा है एच बी एल पावर। एक्साइड का अगर लाइबिलिटी कम होता है तो ये ग्रेट कंपनी है इन्वेस्ट करने के लिए, लेकिन लाइबिलिटी कम होना ज़रूरी है। इंडो नेशनल काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड है क्योंकि शेयर कैपिटल काफ़ी कम है, 65 का बुक वैल्यू है और 550 का इसका स्टॉक प्राइस है। सो इसे फ़िलहाल अवॉइड कर सकते हैं। पैनासोनिक की जहाँ तक मैं बात कर रहा हूँ, तेरह रुपया बुक वैल्यू और नाइन वन नाइन्टी सेवन इसका करंट प्राइस है, यानी प्राइस टू बुक वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है, ऑलमोस्ट फिफ्टीन के आसपास। सो ये काफ़ी ज़्यादा है, इस वजह से इसे अवॉइड कीजिए। अब eveready बैटरी में अगर कुछ रिस्ट्रक्चर होता है, प्रमोटर्स प्लेज्ड शेयर्स के ऊपर कुछ अगर आता है तो ये एक अच्छी कंपनी होगी इन्वेस्ट करने के लिए। लेकिन फ़िलहाल के लिए amara raja बैटरी और एच बी एल पावर पे आप ध्यान रखें। एक्साइड और eveready में कुछ रिस्ट्रक्चरिंग की ज़रूरत है, पैनासोनिक और इंडो नेशनल में सेल्स की ज़रूरत है क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रॉफिट काफ़ी कम है। सो ये थी छः कंपनीज, इसके अंदर दो कंपनीज मैंने आपको सजेस्ट किया है। नंबर वन पे amara raja बैटरी, दूसरे पे एच बी एल पावर। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर amara raja बैटरी 740 से 1500 जाता है तीन से चार सालों में तो भी 100% रिटर्न होगा, और एच बी एल पावर अगर 15 से 30 होता है तो भी 100% रिटर्न होगा। सो रिटर्न्स के ऊपर जाएं, नंबर ऑफ़ शेयर्स या टोटल अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट के ऊपर ना जाएं।
अगर amara raja battery की बात करूँ तो इसका लाइबिलिटी काफ़ी कम है और रिटर्न ऑन इक्विटी काफ़ी अच्छा है, बुक वैल्यू भी काफ़ी अच्छा है, प्राइस टू बुक वैल्यू भी काफ़ी बढ़िया है, तीन से साढ़े तीन के पास है। सो इस वजह से amara raja नंबर वन पे रखा है और H B L power number two पे रखा है। एच बी एल का एक और पॉजिटिव बात यह है कि प्रमोटर्स के पास 57% है, उसमें से सिर्फ ज़ीरो परसेंट प्लेज्ड है, मतलब कुछ भी प्लेज नहीं है। सो ये है सारी बातें, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है छः कंपनीज़ के बारे में। उसी हिसाब से अपना ट्रेड प्लान करें। ये सिर्फ लॉन्ग टर्म के हिसाब से मैं कह रहा हूँ क्योंकि दो से तीन क्वार्टर में इसका रिजल्ट नहीं देखने को मिलेगा। जब तक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स मार्केट में ज़्यादा नहीं आएगी और बैटरी की सेल्स नहीं बढ़ेगी तब तक कुछ ज़्यादा अपसाइड देखने को नहीं मिलेगा। सो ध्यान रखना है तो amara raja battery और एच बी एल पावर पे रखें। Thanks for watching this video. Please do subscribe for regular updates.